नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihartics. बिहार के लोग मेहमान नवाजी के लिए पूरी दुनिया में फेमस है। खासकर बॉलीवुड के लोगों का तो बिहार के लोग दिल खोल कर स्वागत करते हैं। अगर अपने राज्य का कोई एक्टर जब बॉलीवुड में कोई मुकाम हासिल करता है तो बिहार के लोग दिल खोल कर उनके सपोर्ट में खड़े रहते हैं। अब बिहार के छपरा जिले की बेटी Rishika Singh Chandel OTT platform MX player के एक शो में अहम रोल निभाने जा रही हैं। बिहार की बेटी Rishika Singh Chandel MX player पर आने वाले शो लवपंथी में नजर आएंगी। खास बात यह है कि लवपंथी में ऋषिका सिंह चंदेल को अहम रोल दिया गया है। शो में Rishika निगेटिव रोल में नजर आएंगी। यह बताया जा रहा है कि इस शो की कहानी Banaras बेस्ड है। Mahesh Pandey Productions के बैनर तले यह शो बन रहा है। लवपंथी की स्टोरी Banaras के लड़का लड़की अर्जुन पंडित और रंजना के इर्द गिर्द घूमती है। पूरी कहानी में Rishika निगेटिव रोल में दिखेंगी। निगेटिव रोल करने के सवाल पर Rishika ने कहा कि अब निगेटिव पॉजिटिव जैसा कुछ नहीं रह गया है। अगर आपका रोल दमदार हो तो फैंस आपको लंबे समय तक याद रखते हैं। ज़रूरी यह है कि आपकी एक्टिंग ज़बरदस्त हो, इसीलिए फिलहाल मैं उसी पर ध्यान दे रही हूं ताकि मेरे फैंस मेरी सौ फीसदी मेहनत देख सकें। Rishikaa Singh Chandel के सोशल मीडिया पेज पर नज़र डालें तो एक खास बात नज़र आती है। छपरा की यह एक्ट्रेस फोटोशूट के दौरान ड्रेस चूज करने में पारंपरिक भारतीय परिधानों को ही लाइक करती दिखती हैं। Facebook, Instagram समेत तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर Rishika ने जितनी भी तस्वीरें पोस्ट की हैं उसमें ज़्यादातर वह सूट या साड़ी में दिख रही हैं। इसी कपड़ों के चलते Rishikaa Singh Chandel की बिहार में एक अलग फैन फॉलोइंग है। खासकर बिहार के मिडिल क्लास के लोग Rishika से खुद को ज़्यादा कनेक्ट कर पाते हैं। भारतीय पारंपरिक परिधान को लाइक करने वाले युवा भी इसी वजह से Rishika पर फिदा दिखते हैं। Rishikaa Singh Chandel इससे पहले दूरदर्शन के शो नई सोच में अहम रोल निभा चुकी हैं। नई सोच के जरिए Rishika की पहचान घर घर तक हो चुकी है। इसके अलावा कलेक्टर बहू, सीआईडी, भाभी जी घर पर हैं, विद्या और जय संतोषी माँ जैसे टीवी शो में भी Rishika के रोल को सराहा जा चुका है। टीवी शो के साथ Rishika विज्ञापनों में भी अपनी एक्टिंग के रंग बिखेर चुकी हैं। बड़े पर्दे पर आने के सवाल पर Rishika ने बताया कि कुछ प्रोजेक्ट को लेकर प्रोड्यूसर से बातचीत चल रही है। चीजें फाइनल होने पर वह जल्द फैंस को बताएंगी कि वह कब बड़े पर्दे पर डेब्यू करने वाली है। हालांकि उन्होंने कहा कि इंडस्ट्री के फ्यूचर को देखते हुए इस वक्त उनका फोकस ओटीटी प्लेटफॉर्म के शो और वेब सीरीज पर ही है। Rishika कहती हैं कि बिहार में टैलेंट की कमी नहीं है। खास बात यह है कि बिहारी प्रतिभा कठिन परिश्रम की बदौलत अपनी मुकाम हासिल करते हैं। कठिन मेहनत से मुंबई में सफल कलाकारों की कतार में Rishika ने खुद को खड़ा किया है।